आज हम आपको क्लास 9 का आगे की वीडियो करा रहे हैं 1.6 से पर चलेगा हमने आपको इसके वारे में बहुत सारी चीजे बता दी थी लास्ट वीडियो में जाके देखे बिटा और देखें यहां पर हमने एक्जामपल 20 विडियो में चार कुशिन आपको दिये हो हैं तो कुशिन अराम से कराते हैं वाला कुशिन देखो जैसे कि हमने पहले भी आपको कराया था कि जब बेस सेम हो बिटा और आपको पावर डिफरेंट हो तो हमने क्या बताया था कि क्या होता है गुडा में घाते जुडती हैं M प्लस N यही पढ़ाया था ना बिटा तो चलिए अब क्या करेंगे इसमें पहले कुशिन में आप देखिए कि हम क्या करेंगे आप तू की पावर में 2 अपावर एक तो इसे सॉल्ट करेंगे आगे कितना हो जाएगा 2 की पावर में 2 रेक 3 और 3 3 से 3 खतम करा 2 की पावर 1 आंसर 2 आगे चलिए दीखिए दूसरा गुश्यन देखिए दूसरे गुश्यन में क्या दे रिखा बिटा कि यदि मैंने आपको कराया था 1 अपॉन में M और की पावर में N तो क्या होता है बिटा M गुणा N होता है अगर मैंने 2 की पावर 3 की पावर 2 लिखा तो 2 की पावर में 3 गुणा 2 होगा तो आंसर आएगा 2 की पावर 3 दूसरा यही था ना बट यहाँ पी क्या है बच्चे दिखीगा जरा कि हमने जब इसे सॉल्फ करा 3 की पावर में एक बटे 5 और गुणा में 4 है ठीक है ना तो नीचे क्या है भई उपर तो 4 है ना और नीचे इसके बटे में करें तो एक है उपर से उपर गुणा करो नियूमिनेटर में नियूमिनेटर की और डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर की आंसर आपका आया 3 की पावर में 4 upon 5 ठीक है बटा यह answer आ गया clear है चलिए अब आप क्या करेंगे आप question number 3 देखिए बटा मैंने आपको यह भी कराया था कि जब base same हो और आपको divide कर रहे हो भाग में घाते घटती है यही था ना तो इसको solve पर यह बच्छे 7 की पावर में 1 upon 5 minus 1 upon 3 यही लिखेंगे ठीक है फिर क्या हो जाएगा यहापे denominator same नहीं है same करने के लिए कितना L same रे लिए 5 तीया 15 5 से काटा 5 तीया 15 3 से काटा 3 पंजे 15 ठीक है क्योंकि उपर एक था इसलिए one time गया तो क्या हो जाएगा बच्छे यहापे 7 की पावर में 5 में से 3 गया तो minus का 2 बटे बे कितना 15 यह answer आगया आपका clear है चलिए अब next देखेगा next आपका last question करा रहे है इसी का ध्यान से देखेगा last question है आपका मैंने आपको यह भी बताया था कि जब base different हो और power degree same हो तो क्या करते है A गुणा B की पावर M यही करते है न इसी तरह से आप यहाँ पे करिएगा देखेगे 13 multiply में 17 की पावर में 1 by 5 ठीक है गुणा कर लीजे आपको दो अंकों की गुणा बताया था मैंने कैसे भी कर लीजे ठीक है सत्रे ती क्यावन एक पाँच कह रही सत्रे कम सत्रे और सत्रे और पाँच कितने होता है बिटा 22 ठीक है 2 2 1 की पावर 1 by 5 अंसर आ गया बहुत इजी exercise है बड़े आराम से करेंगे ठीक है अब आपको exercise में लेके चलते हैं देखे बचे पहला कुष्यन है आपका तो पहला कुष्यन बहुत इजी है simple है कोई भी जल्दवाजी ना करें इसमें बड़े आराम से करेंगे पहला कुष्यन solve करो पहले बिटा पहला कुष्यन आपको दिया है कि 64 की पावर में बिटा 1 by 2 है एक बात ध्यान से देखो कि आपको बोल रहा है कि 64 की पावर में 1 by 2 है तो 64 को आप ऐसा ब्रेक करो कि उसकी पावर भी 2 आ जाए देखे एक चीज में आपको सिखाना चालता हूँ मैंने लिखा A की पावर 2 और की पावर 1 by 2 तो पावर खतम कैसे मैंने अभी अभी कराया देखे ऊपर है और जब इसे गुणा करेंगे 1 by 2 तो बिटा क्या हो जाएगा एक की पावर 2 by 2 हो जाएगा 2 से 2 खतम तो इसी प्रकार से जब इसे सॉल्व करोगे बच्चे आप ऐसका देखे का ऐसा देखेगा कि यह जो 64 है यह किसका स्क्वाइर बन सकता है आपने का कि यदि 8 का स्क्वाइर करूँ तो बन जाएगा तो आपने सॉल्व करा 8 की पावर 2 गड़ा 1 by 2 काटा कड़ गया तो आंसर कितना है 8 की पावर 1 आंसर आगया आपका 8 क्या आगया आपका आंसर बिटा 8 आगया किलियर है हाँ या ना हो गया ना समझ में भी आया चलो अब बिटा next question जड़ा देखो next भी इसी प्रकार से होगा second देखेगा बच्चे second में क्या करना है आपको 32 दे रखा है अब 32 के बिटा फैक्टर जब करोगे 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 तो देखोगे आप 2 की पावर 5 प्रेम्स जाए 2 की पावर 5 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है मुझे पता था इसलिए मैंने ब्रेक कर लिया आपको नहीं पता है तो आप ब्रेक करना आप इसको फैक्टराईजेशन करना 2 की पावर मैं जब इसे ब्रेक करोगे बिटा तो कितना आएगा यहां पे आपका देखे 2 की पावर 5 और की पावर 1 बाई 5 ठीक है डारेक्ली काटना है डारेक्ली काट दो और ऐसे करके दिखाना है तो ऐसे दिखा दो बिच्छे तीसरा थैर्ड कुश्यन इसी का थैर्ड कुश्यन है बिटे 1, 2, 5 की पावर 1 बाई 3 यही दे रखा है ना 1 बाई 3 इट मिन्स की ये भी हमें क्या करना है कि 125 को आपको ऐसे ब्रेक करना है कि उसकी पावर क्या हो 3 हो तो 5 की पावर बिटा 3 आपने 5 का क्यूब याद करा है 5 की पावर 3 125 होता है बटे 3 तो जब इसे सॉल्व करोगे 3 गुडा 1 बटे 3 3 से 3 खतम 5 की पावर 1 आंसर 5 तो पहला कुश्यन आपका सॉल्व हो गया है बच्चे दूसरा कुश्यन देखे चलिए दूसरा भी सेम कुश्यन है मतलब कि आपको सॉल्व करना है कुछ भी नहीं करना है बटा बहुत इजी एक्सरसाइज है तो सबसे पहले पहला कुश्यन सॉल्व करो बई 9 है अगर हमने कहा कि 3 का 3 सॉरी 9 जो है वो किसका स्कुएर है 3 का 3 तिय 9 और कि पावर 3 बटे 2 है बच्चे जब इसे आप खोलोगे तो 2 गुणा 3 बटे 2 हो जाएगा और यहाँ आप 2 से 2 को काड़ दोगे 3 की पावर 3 बराबर में 3 गुणा 3 गुणा 3 तिय 9 तिय 27 27 इसका बिच्चे आंसर आगया या आप यहाँ पे छोड़ दीजे ये भी इसका आंसर है और ये भी इसका आंसर है आप जैसा सुटेवल चाहें वैसा लिख सकते हैं बच्चे अब देखिए आप 2 गुश्चिन बिटा 5 से 5 खतम हो जाएगा 2 की पावर 2 है तो 2 दूनी कितने होते हैं 4 Simple answer ठीक है इसी प्रिकार से आप किसको करोगे कुश्चिन 3 को जो 2 कुश्चिन है उसका 3 पार्ट ठीक है 3 में क्या है बिच्चे 16 16 दिया हुआ है तो 16 बिटा क्या होता है 4 चोक सोल है 4 का स्क्वाइर जो होता है बट अब देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिये पहले कि जब कभी भी यहाँ पे दे रखा है 3 बटे 4 और यहाँ पे सोले दे रखा है बिटा सोले को ऐसे पार्ट में डिवाइड करना है जिसका फॉर्म जो हो मालो 2 का स्क्वाइर है तो जो यहाँ पे है न सोले जो भी आए मतलब बेस और जो पावर आए वो 4 के रूप में आ सके कोसिस करते है तो हमें पता है हमने पड़ भी रखा है कि 2 की पावर 4 16 होता है जो 16 को तोड़ोगे तो कितना फेक्टर होगा 2, 2, 4, 2, 8, 2, 16 तो अब इसे आप करोगे जब सॉल्फ बिटा तो कैसे होगा यह सॉल्फ 2 की पावर 4 और गुणा में 3 बटे 4 ठीक है अब क्या हो गया यहाँ पे 4 से 4 खतम कर दिया आपने 2 की पावर 3 आंसर कितना हो गया 8 हो गया क्या आप समझ पा रहे हैं चलिए इसी प्रिकार से हम discussion को करते हैं अभी करके आए हैं इसे हमने कहा कि 5 की पावर में 3 की पावर माइनस 1 बटे 3 3 से 3 खतम 5 की पावर माइनस 1 बिटा जब माइनस 1 है तो इसे इस प्रिकार भी लिख सकते हैं या बराबर 1 बटे 5 या बराबर 1 बटे 5 समझ रहे होना आप चलिए अब next question करते हैं बिटा ठीक है चलिए देखे आप यहाँ पे देखेंगे बच्चे की हमने आपको cushion कराया तो यह cushion करा चुके हैं इस प्रिकार के फिर भी क्या है कि exercise खतम करनी है और आपको पढ़ाना है बिटा तो आप direct third cushion में क्या है simplify करना है simplify बहुत आसान होता है इसमें देखेंगे base हमारा क्या है same है तो टू की power में क्या हो जाएगा 2 upon 3 और plus 1 upon 5 अब क्या करोगे यहाँ पे आप इनका यहाँ पे denominator same करिए 15 हो गया 3 से काटे 3 अपंजे 15 पांच गुणा 2 और उपर आप क्या हो जाएगा हमारे पास में वही 2 की power में 15 और यहाँ 2 से काटेंगे सरी 3 से 3 पंजे 15 पांच और 2 उपर है यहाँ से 5 से काटो 3 और 1 है उपर तो क्या हो जाएगा 2 की power में 5 नी 10 3 और बटे में 15 solve करोगे बिटाई से 2 की power में कितना हो जाएगा 10,3,13 बटे में 15 2 की power कितना होगे हमारे पास में 13 बटे 15 समझ में आया हमने इनको जोड़ा तो हमारे पास में क्या हो जाएगा यहाँ पर हमने इनको क्या गरा हरका परी क्या गरा denominator सेम करा L सेम दिया 5,3,15 बनाया उपर हमने जब नीचे इसमें कितने करी 5 की गुणा तो उपर भी करेंगे उपर 5,2,10, नीचे 3 की करी तो उपर भी करेंगे 3 और नीचे 15 तो उपर कितना होगा 10,3,13,13,15 क्लिए रहे दूसरा कुष्ण देखो बच्चे जल्दी स्पीड ली देखें दूसरे कुष्ण में क्या है बच्चे दूसरे कुष्ण में आप देखेंगे कि 1 अपॉन में 3 की पावर 3 दिया हुआ है राइट 7 है अब देखो उपर जब आएगा तो 1 की पावर 7 ठीक है और नीचे कितना हो जाएगा 3 की पावर 3 गुणा में 7 वह एक की पावर कितनी कर लो वो एक ही रहता है और यहाँ पर कितना हो जाएगा 3 की पावर में साथ तिया 21 या आप इसे इस प्रिकार भी लग सकते हो 3 की पावरा में 21 माइनस में राइट दोनों ही आंसर आपके सही है ठीक है बटा समझ में आ गया ओके दूसरा करिए इट मिन्स तीसरा 3rd कुशन देखिए बच्चे 3rd कुशन कुशन 3rd में वो ही होगे ना भई 11 की पावर है तो 11 की पावर में 1 by 2 माइनस में 4 अब पता है कि जब LCM लेंगे तो इन दोनों में 4 बड़ा है 4 आगया 2 से काटो 2 दूनी 4 एकम तो इसे काटेंगे कितना है 11 की पावर में कितना 1 बटे 4 यही आंसर है 11 की पावर 1 बटे 4 ठीक है ना चलिए नेक्स देख लिजे बहुत इजी है नेक्स भी मैंने क्या का था दोनों बेस डिफरेंट है तो 7 गुणा 8 करो पावर समान है सेम रेंद दो 7 अठे 56 की पावर में 1 बटे दो यही आपका आंसर है बटा कुछ कुश्यन दे रहा हूँ मैं आपको IMPORTANT ध्यान से देखिए जरा देखें यह IMPORTANT कुश्यन है दो तीन बार पेपरों में भी आया है और देखें पहले समझने की पिसमस करें मैं क्या आप समझा रहा हूँ देखें यह BASE है आपका E उसकी पावर जो है वो कह रहा है कि माइनस में भी है और इसकी भी पावर C अपॉंट D है और वो माइनस में है समझ रहो ना चलिए अब करके देखते हैं पहले अब सिंपल सी बात है पहले इसे सॉल्व करें या इसे दोनों को साथ के साथ करते हैं 256 256 बिटा पहले फैक्टर कर लें चलिए फैक्टर करो दो से काटिये दो एकम दो दो दूनी चार दो अठे सोले दो से दो चिक का बार है दो चो काट फिर दो से काटो इसे तो हमारे पास कितना हो जाएगा ये हो जाएगा हमारे पास में दो तिया छे और दो दूनी चार और फ दो चिका बार है, फिर दो से काटोगे, दो अठे सोले, फिर दो से काटोगे, दो चौक आट, फिर दो से काटोगे, दो दूनी चार, फिर दो से काटो, दो एकम दो, एक फेक्टर दो, तीन और चार, दो, एक, दो, तीन, चार, इट मिन्स कि यदी हम ये कहें कि बेटा 4 गुणा 4 गुणा 4 गुणा 4 गुणा 4 4 की पावर 4 को इस प्रिकार लिख सकते हैं ठीक है तो आप इसे 4 की form में ही क्यू लिखा होगे मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ क्यूंकि बेटा जिस form में आपको दिया हुआ है मतलब मैंने कहा square suppose that कि ये है 16 का square 2 है तो मुझे यहाँ पे जो दिख रहा है ना इसको इसी form में दिखाना पड़ेगा like 1 बटे 2 है तो मुझे 4 का square गुणा 1 बटे 2 काट दिया है इसलिए मुझे 2 की form में लेना पड़ेगा तो इसको 4 की form में लो 4 का power 4 चार का power 4 और उधर जो चल रहा है माइनस में 4 का power 4 है ना तो यहाँ पे का है अब इस 4 को भी break कर लो 2 की power 2 और गुणा में माइनस 3 बटे 2 ध्यान दे ना बटा बड़ा इसी सवाल है 2 से 2 कट गया समझ रहो ना 4 की power 4 चलने दो और यहाँ पे क्या था आपके पास में माइनस और यहाँ पे क्या हो जाएगा 2 की power माइनस 3 समझ रहो समझ रहो बरकूल समझ रहो तो यहाँ पे आप इसे लिख सकते हैं इस प्रिकार से 4 की power 4 4 की power 4 और यहाँ पर कितना हो जाएगा बिटा दो दूनी चार दूनी आठ माइनस कितना हो गया यह माइनस है माइनस में कितना हो जाएगा भई माइनस में हो गया तुमारे पास में आठ कितना हो गया आठ दो की पावर आठ यहां हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं कि पावर में यह माइनस का 1 बटे में 8 ठीक है अब इसे खोल दीजे 4 की पावर में 4 गुणा माइनस एक बटे 8 काट यह यह से 2 एकम 2 ओ सरी चार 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 दूनी 8 अब हमारे पास जो अंसर है बिटा यह क्या हो जाएगा 4 है ना चार की पावर माइनस एक बटे 2 या 2 की पावर 2 गुणा में माइनस एक बटे 2 समझ रहे हो चलिए very good 2 से 2 खतम आंसर आगया 2 की पावर माइनस 1 या हम इसे क्या लिखेंगे 1 बटे 2 कभी भी जब माइनस पावर खतम करनी है देखे 1 की पावर माइनस 1 दिया हुआ है तो 1 अपॉन में A लिख दीजे देखे तो हमारे पास में 1 की पावर माइनस 1 रखने पे हमारा क्या हो जाएगा 1 बटे A राइट एक ये कुश्यन है एक और कुश्यन देते हैं बहुत important है ध्यान से देखे देखे बचे ये भी important कुश्यन है इसमें ना तो ये दोनों base से में ना है इनकी पावर से में अब क्या करेंगे एक common बात है इनकी में ध्यान से देखे ये 81 है ये 16 है यहाँ पे 4 है हमको break करना है इसको तोड़ना है बच्चे 81 को और 16 को एक ही form में तोड़ना है अगर मैं कहूं 3 की पावर में 3 की पावर 4 सेम होता है बच्चेस पावर 4 सेम होता है बिरकुल सर होता है माइनस 3 अपॉन 4 इधर आजओ 5 का स्क्वार 3 का स्क्वार 25 5 के स्क्वार के form में 9 3 के स्क्वार के form में माइनस 3 बटे 2 यहाँ तक किसी को प्रॉबलम बिरकुल भी प्रॉबलम आपको नहीं होनी चाहिए और आगे देखिएगा आप इस प्रिकार लिख सकते हो से 3 बटे 2 की पावर में कितना 4 गुडा माइनस 3 बटे 4 और फिर क्या करोगे आप बिटा गुडा में 5 बटे 3 की पावर 2 गुडा माइनस 3 बटे 2 यह लिखा जा सकता है बिरकुल आप लिख सकते हैं क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया था बच्छे कि यदि A अपॉन B है और पावर यहाँ पे C और C दिया हुआ है सेम पावर है तो आप A अपॉन में B की पावर C कर सकते हैं लिखाया था पढ़ाया था आ रहा है याद आना चाहिए अगर याद नहीं आ रहा है तो यहाँ आप क्या करेंगे आप 4 से 4 खतम हो गया यहाँ पे 2 से 2 खतम हो गया तो आप देखेंगे इसको कितना बचाए तीन बचे 2 की पावर माइनस 3 और गुड़ा में कितना 5 बचे में तीन की पावर में माइनस 3 कुछ तो समझ में आया होगा बिर्कुल आ गया है क्योंकि आप देख चुके हैं कि 3 बचे 2 गुड़ा में 5 बचे 3 कि पावर माइनस 3 3 से 3 खतम 5 बटे 2 की पावर माइनस 3 या 2 बटे में 5 की पावर 3 सर आपने ऐसे कैसे लिख दिया 2 बटे में 5 इसको क्यों कर दिया आपको साइद यही confusion होगी और आप यही कहना चाहा रहे होगे कि आपने इसको इस प्रिकार से क्यों लिखा क्योंकि बटा मैंने बताया था जब कभी भी आपको लिख रहा है जैसे कि मैंने लिखा A अपन B बटा और कि पावर माइनस में है तो इसे 1 अपन में A अपन B की पावर 1 जब करोगे तो 1 से तो कोई effect है यह उल्टा हो जाएगा B अपन में A लिख दीजिए समझ में आ रहा है तो आपका आंसर या तो 2 की पावर 2 बटे में 5 की पावर में 3 यह होगा या 2 की पावर 3 8 होता है और 5 की पावर 3 125 होता है यह answer है यह 3 नंबर में कुश्चन पूछा जाता है बच्चे लगबग हर दूसरे साल और 3 साल इसको repeat कर देते हैं ये लोग ठीक है बस एक last और question बिटा बता रहूं और फिर important question आपको बाद में कराऊंगा राइट ठीक है इस question को तो कहेगा या तो simplify कराएगा या कहेगा हल करिए या कहेगा ग्यात कीजिए या कहेगा एक्स की घात क्या है ये पूछेगा बच्चे सवाल यह है इससे आगे आप जब करेंगे तो कैसे करेंगे दिखे, सबसे पहले यहाँ पर एक करणी रूप है तो आप इसे देखेंगे आप करेंगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास में X की पावर कितनी है? 3 है X की पावर 3 है तो यहाँ पर सबसे पहले जब इस पावर को हटा होगे, मैंने आपको पहले भी बताया था यदि एक की पावरे इसे खतम करते हैं तो बिटा, एक की पावर में 2 होता है मैंने कहा एक की पावर में 3 लिखा हुआ है तो बिटा, क्या हो जाएगा? एक की पावर 1 बटे 3 हो जाएगा अगर मैंने कहा एक की पावर अंडरूट में 4 A है तो आप क्या करेंगे एक की पावर में 1 अपोन में 4 हो जाएगा समझ रहे हो ना समझने की कोसिस करिएगा बिटा समझ में आएगा ठीक है तो अब x की पावर 2 की पावर 1 बाई 3 इसे जब solve करोगे बच्चे तो उपर क्या हो जाएगा x की पावर 2 बाटे 3 फिर इसे भी solve करो x की पावर 2 बाटे 3 गुडा में कितना 1 बाटे 4 ओके 2 दूनी 4 तो x की पावर 1 बाटे में 3 गुणा 2 बराबर x की पावर 1 बाटे में 6 या under root 6 x बट उसने क्या काया मुझे घात में confirm करना है इसको घात के रूप में देखना है ठीक है इसको पावर के रूप में डिगरी के रूप में करना है तो answer बेटा ये होगा ठीक है ना तो ध्यान देखे ये कब पुछेगा जब option में पुछेगा या ये भी इसका answer ऐसा नहीं answer यदि उसने काया घात के रूप में तो ये ही होगा ठीक है यहाँ छोड़ियाओ इसे answer आगया तो प्यारे बच्चो आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी अब हम आपका next chapter लेके आएंगे तब जब आप हमसे comment करके कहेंगे कि next chapter आप कराईए क्योंकि आप वीडियो देख रहे हैं कोई response नहीं दे रहे हैं तो sorry बिटा मैं आगे तब ही कराऊँगा जब मुझे आप कहेंगे otherwise आगे मैं वीडियो नहीं बनाऊँगा ठीक है thank you so much धन्यवाद जै शिर्ण